नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel Khushhal Zindagi में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले महाशिवरात्रि के ऊपर, और आज की इस वीडियो में मैं खास आपको महाशिवरात्रि व्रत कथा सुनाऊंगी। और अगर आप ये व्रत कथा सुनते हैं तो इससे आपको विशेष लाभ होगा और आपकी मनचाही इच्छा का वरदान भी पूरा हो सकता है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो महाशिवरात्रि का पर्व 1 मार्च को फागुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाएगा और इस दिन भगवान शिव के साथ शिव परिवार की भी पूजा की जाती है। और इस दिन विधि पूर्वक भगवान शिव की पूजा करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और इस दिन महाशिवरात्रि के व्रत का भी विशेष पूर्ण माना गया है। तो आइए जानते हैं महाशिवरात्रि व्रत की कथा। तो शिकारी चित्रभानु को साहूकार ने बंदी बना लिया और महाशिवरात्रि की कथा का वर्णन शिव पुराण में मिलता है। तो इस कथा के अनुसार पुरातन काल में एक शिकारी था जिसका नाम चित्रभानु था और यह शिकारी एक साहूकार का कर्जदार था और कर्ज न दे पाने की स्थिति में साहूकार ने उसे शिव मठ में बंदी बना दिया और संयोग से जिस दिन से बंदी बनाया उस दिन महाशिवरात्रि थी। साहूकार ने इस दिन अपने घर में पूजा का आयोजन किया। पूजा के बाद कथा का पाठ किया गया और शिकारी पूजा और कथा में बताई गई बातों को ध्यान से सुनता रहा और शिकारी ने साहूकार से ऋण चुकाने का वादा किया। पूजा कार्यक्रम समाप्त होने के बाद साहूकार ने शिकारी को अपने पास बुलाया और उससे अगले दिन ऋण चुकाने की बात कही। इस पर शिकारी ने वचन दिया और साहूकार ने उसे मुक्त कर दिया। शिकारी जंगल में शिकार के लिए आ गया और शिकार की खोज में उसे रात हो गई और जंगल में ही उसने रात बिताई। और शिकारी एक तालाब के किनारे एक बेल के पेड़ पर चढ़ गया और रात बिताने लगा। और बेलपत्र के पेड़ के नीचे एक शिवलिंग था और जो बेलपत्रों से ढक चुका था। इस बात का शिकारी को कुछ भी पता नहीं था और आराम करने के लिए उसने बेलपत्र की कुछ शाखाएं तोड़ी और इस प्रक्रिया में कुछ बेलपत्र की पत्तियां शिवलिंग पर गिर पड़ीं। शिकारी भूख प्यास से उसी स्थान पर बैठा रहा और इस प्रकार से शिकारी का व्रत हो गया। तभी गर्भिणी हिरणी तालाब पर पानी पीने के लिए आई और हिरणी को शिकारी ने जाने दिया। शिकारी ने धनुष पर तीर चढ़ाकर हिरणी को मारने की जैसे ही कोशिश की वैसे ही हिरणी बोली, मैं गर्भ से हूँ और शीघ्र ही बच्चे को जन्म दूंगी। तुम एक साथ दो जीवों की हत्या करोगे, यह उचित नहीं होगा। मैं अपने बच्चों को जन्म देकर शीघ्र ही तुम्हारे पास आ जाऊंगी, तब तुम मेरा शिकार कर लेना।
शिकारी ने तीर वापस ले लिया और हिरणी भी वहाँ से चली गई। धनुष रखने में कुछ बिलपत्र पुनः टूटकर शिवलिंग पर गिर गए और इस प्रकार उससे अनजाने में ही प्रथम पहर की पूजा पूर्ण हो गई। और कुछ देर बाद एक और हिरणी उधर से निकली। पास आने पर शिकारी ने तुरंत ही धनुष पर तीर चढ़ाकर निशाना लगा दिया, लेकिन तभी हिरणी ने शिकारी से निवेदन किया कि मैं थोड़ी देर पहले ऋतु से निवृत्त हुई हूँ और कामातुर विरहिणी हूँ और अपने प्रिय की खोज कर रही हूँ। मैं अपने पति से मिलकर तुम्हारे पास आ जाऊंगी। और शिकारी ने इस हिरणी को भी जाने दे दिया और शिकारी विचार करने लगा। इसी दौरान रात्रि की आखिरी पहर भी बीत गई और इस बार भी उसके धनुष से कुछ बेलपत्र शिवलिंग पर जा गिरे। इस प्रकार उसके द्वारा दूसरे पहर का पूजन प्रक्रिया भी पूर्ण हो गई। इसके बाद तीसरी हिरणी दिखाई दी जो अपने बच्चों के साथ उधर से गुजर रही थी। शिकारी ने धनुष उठाकर निशाना साधा और शिकारी तीर को छोड़ने वाला ही था कि हिरणी बोली, मैं इन बच्चों को उनके पिता को सौंप कर लौट आऊँगी, मुझे अभी जाने दो। शिकारी ने ऐसा करने से इनकार कर दिया और उसने बताया कि दो हिरणी को मैं छोड़ चुका हूँ। और हिरणी ने कहा कि शिकारी मेरा विश्वास करो, मैं वापस आने का वचन देती हूँ। और शिकारी को हिरणी पर दया आ गई और उसने उसे भी जाने दिया। उधर भूखा प्यासा शिकारी अनजाने में बेल की पत्तियां तोड़कर शिवलिंग पर फेंकता रहा और सुबह की पहली किरण निकली तो उसे एक मृग दिखाई दिया। शिकारी ने खुश होकर अपना तीर धनुष पर चढ़ा लिया। तभी मृग ने दुखी होकर शिकारी से कहा, यदि तुमने मुझसे पूर्व आने वाली तीन हिरणियों और बच्चों को मार डाला है तो मुझे भी मार दो, देर ना करो, क्योंकि मैं अब उनका दुख सहन नहीं कर सकता हूँ। मैं उन हिरणियों का पति हूँ और यदि तुमने उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे भी छोड़ दो, मैं अपने परिवार से मिलकर वापस आ जाऊँगा। शिकारी ने उसे भी जाने दिया और सूर्य पूरी तरह से निकल आया था और सुबह हो चुकी थी। शिकारी ने अनजाने में ही व्रत, रात्रि जागरण, सभी प्रहर की पूजा और शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाने की प्रक्रिया पूरी कर चुकी थी। भगवान शिव की कृपा से उसे इसका फल तुरंत प्राप्त हुआ
और भगवान शिव की कृपा से शिकारी का हृदय बदल गया और शिकारी का मन निर्मल हो गया। और कुछ देर बाद ही शिकारी के सामने संपूर्ण मृग परिवार मौजूद था ताकि शिकारी उनका शिकार कर सके, लेकिन शिकारी ने ऐसा नहीं किया और सभी को जाने दिया। और महाशिवरात्रि के दिन शिकारी द्वारा पूजन की विधि संपूर्ण करने के कारण उसे मोक्ष प्राप्त हुआ।
और शिकारी की मृत्यु होने पर यमदूत उसे लेने आए तो शिवगणों ने उन्हें वापस भेज दिया और शिवगण शिकारी को लेकर शिवलोक आ गए। और भगवान शिव की कृपा से ही अपने इस जन्म में राजा चित्रभानु स्वयं के पिछले जन्म को याद रख पाए और महाशिवरात्रि के महत्व को जानकर उसका अगले जन्म में भी पालन कर पाए। तो ये थी शिवव्रत कथा। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और अपना ध्यान रखें।